Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज हम इस वीडियो में NEET 23 की expected Cutoff के बारे में बात करेंगे कि NEET 23 के लिए कितने मार्क्स पर government कॉलेज में admission मिल जाएगा। हमारे जो पुराने व्यूवर्स हैं उनको इस बात का मालूम है कि हम जो भी Cutoff प्रेडिक्ट करते हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट रहती है, क्योंकि हम डाटा एनालिसिस करके ही Cutoff प्रेडिक्ट करते हैं। व्यूज के लिए वीडियो बनाना हमारा कोई मकसद नहीं है। तो आइए बात करते हैं NEET 23 की expected Cutoff के बारे में। तो Cutoff के लिए फैक्टर्स तो काफी होते हैं, मगर मेनली ये तीन फैक्टर्स Cutoff पर इफेक्ट डालते हैं। सबसे पहले difficulty level of question paper, number of candidate appeared in the exam, और तीसरा जो फैक्टर है वो है टोटल सीट्स। अब इसमें जो सबसे बड़ा फैक्टर है वो है difficulty level of question paper. ये सबसे बड़ा फैक्टर यहां काम करता है। एक बार हम इस डाटा पर नजर डाल लेते हैं तो देखते हैं कि 2020 में जो Cutoff रही थी जनरल कैटेगरी की 611 Cutoff रही थी। उस समय जो टोटल कैंडिडेट अपेयर्ड हुए थे वो thirteen lakh sixty seven thousand candidate appeared हुए थे। इसमें वो टोटल सीट्स थी 7899। जो पेपर का डिफिकल्टी लेवल था वो इजी था 2020 में, उसके बाद ऐसा इजी पेपर आया नहीं है। 21 की बात करें तो 595 Cutoff रही थी जनरल कैटेगरी की। टोटल कैंडिडेट अपेयर हुए थे 15,45,000, यानी 1,78,000 कैंडिडेट ज्यादा थे 21 में, 20 की बजाय। अब इसमें जो सीटें थी, मैं यहां पर all india quota की बात कर रहा हूं, जो यहां सीटें थी वो 8,705 सीट्स थी, यानी कि 20 और 21 में जो seat इंक्रीज हुई थी वो 8,600 seat 21 में ज्यादा इंक्रीज हुई थी। यहां पर जो पेपर का लेवल था वो मॉडरेट था। अब बात करें 22 की, तो यूआर कैटेगरी की Cutoff 596 रही थी। टोटल कैंडिडेट अपेयर हुए थे 70,65,000। अब इसमें जो टोटल कैंडिडेट इंक्रीज हुए थे 2,20,000 कैंडिडेट इंक्रीज हुए थे। सीट्स की अगर बात करें तो 9,660 सीट्स थी all india quota के लिए, यानी कि 955 seat इंक्रीज हुई थी। यहां पेपर का जो डिफिकल्टी लेवल था मॉडरेट था, लेकिन यहां पर एआर बेस्ड क्वेश्चन आए थे, पेपर लेंदी था। लेकिन यहां पर कैंडिडेट को जो फायदा हुआ था वो ये हुआ था कि स्टूडेंट को 22 में 20 मिनट्स ज्यादा दिए गए थे, इसकी वजह से ये पेपर 21 की तरह ही सेम सा हो गया था, यानी कि पेपर थोड़ा लेंदी था, एआर बेस्ड क्वेश्चन थे, लेकिन 20 मिनट्स ज्यादा मिलने के कारण स्टूडेंट्स के मार्क्स इसमें भी काफी आए थे, रैंक इसमें भी स्टूडेंट को काफी अच्छी रैंक मिली थी 22 में। इसलिए 21 और 22 का हम ज्यादा इसमें अंतर नहीं मान सकते, डिफिकल्टी लेवल सेम सा ही था। तो अगर इसमें हम Cutoff की बात करें, Cutoff देखें तो इसमें ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू में सेम सी Cutoff है, एक ही Cutoff है। तो इससे हमें ये पता लगता है कि जो Cutoff डिपेंड कर रही है इन तीन साल के अंदर, वो क्वेश्चन पेपर के डिफिकल्टी लेवल पर ही Cutoff डिपेंड कर रही है। इसमें अभी 23 में भी जो Cutoff रहने वाली है उसके अंदर कैंडिडेट जो अपीयर होंगे, इसमें 20 लाख के नियर बाई कैंडिडेट अपीयर होने की पॉसिबिलिटी है। 21 लाख से ज्यादा कैंडिडेट रजिस्टर्ड हुए हैं, लेकिन हम मान रहे हैं कि इसमें 19 लाख फिफ्टी थाउजेंड के नियर बाई इसमें अपीयर होंगे। तो जो इंक्रीज होंगे वो तो सेम प्रीवियस ईयर की तरह होंगे, और सीटें भी काफी इंक्रीज हो रही हैं, वो भी प्रीवियस ईयर की तरह सीटें इंक्रीज हो रही हैं। तो ये दो फैक्टर तो यहां काम नहीं करेंगे। जो मेन फैक्टर काम करेगा, फैक्टर तो मैंने बताया और भी काफी सारे होते हैं, लेकिन यहां पर जो मेन फैक्टर है वो difficulty level of question paper ही यहां 23 की Cutoff के लिए काम करेगा। इससे हमें यह मालूम चल गया है कि 23 की Cutoff इसके क्वेश्चन पेपर पर ही डिपेंड करेगी। 23 का क्वेश्चन पेपर कैसा आता है वहां ये Cutoff डिपेंड करेगी उसी क्वेश्चन पेपर के ऊपर, क्योंकि जिस रेशियो से कैंडिडेट इंक्रीज हो रहे हैं उसी रेशियो से seat भी इंक्रीज हो रही है। 21, 22 की तरह 23 में भी seat इंक्रीज होंगी, और इसमें भी जो सीटें इंक्रीज हो रही हैं वो काफी सारे स्टेट्स में seat इंक्रीज हो रही है। इसलिए यहां पर जो फैक्टर काम करेगा वो है difficulty level of question paper. अभी NEET 23 का क्वेश्चन पेपर कैसा रहेगा ये कह पाना मुश्किल है, मुश्किल ही नहीं यहां नामुमकिन भी है। इसलिए हम यहां पर इसकी एक्यूरेट Cutoff तो नहीं बता सकते, बट अगर पेपर 21 और 22 की तरह ही रहा तो ये Cutoff यूआर के लिए 600, ईडब्ल्यूएस के लिए 600, ओबीसी के लिए 600, इनमें एक दो मार्क्स का अंतर रहेगा। एससी के लिए 470 और एसटी के लिए 450 Cutoff रह सकती है। यहां पर इतनी Cutoff जा सकती है। मैं फिर बता रहा हूं कि अगर ये पेपर 21 और 22 की तरह रहा तो यहां पर बाकी फैक्टर्स काम करते हुए ये Cutoff बाकी ईयर से 5 मार्क्स इंक्रीज होगी। 21, 22 से 5 मार्क्स इंक्रीज होने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि यहां बाकी फैक्टर्स भी काम करेंगे। तो आपको टारगेट तो काफी लेके चलना है। अगर इसमें देखो जो Cutoff होती है वो लास्ट मार्क होती है, मतलब कि इस मार्क से डाउन वाले कैंडिडेट को seat मिलने की पॉसिबिलिटी नहीं होती है। अतः आपको जो टारगेट लेकर चलना है वो हाई टारगेट लेकर चलना है, जिसको आपको से, आ, जिससे आपको अच्छी कॉलेज मिल सके। अभी आपके पास में 10 से 12 डेज का समय बचा है, इसमें आपको रिवीजन करना है और क्वेश्चन पेपर की प्रैक्टिस भी करनी है। आप अवश्य ही सेलेक्ट होंगे। तो आपको अच्छा टारगेट लेके चलना है। और इन दिनों मैं ये तो नहीं कह सकता कि इन दिनों अभी आप शुरू से पढ़ के सिलेक्शन ले सकते हैं, लेकिन अभी आपके पास ये रिवीजन का समय।